Hello and welcome back to everyone. मेरा नाम है राहुल और आज हम डिस्कस करने वाले हैं इस कंप्लीट क्लासेस के अंदर फर्स्ट क्लास में जो हमने कॉन्सेप्ट्स पढ़े थे उसके क्वेश्चंस आज हम डिटेल्ड में करने वाले हैं। आपको पता होना चाहिए कि पिछली क्लासेस में हमने क्या पढ़ा था। मैंने हमेशा कहा है कि जब भी आप अगली क्लासेस में आओ, अगली क्लास अटेंड करने आओ, आपको पता होना चाहिए कि पिछली क्लासेस में आपने क्या पढ़ा था। मैं आपको बता देता हूं, बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जो आज ही इस क्लास को देख रहे होंगे। आपको पता होना चाहिए अगर आपने हमारी कॉन्सेप्ट की वीडियोस को नहीं देखा है तो इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आप नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले अगर आपने कॉन्सेप्ट के वीडियो लेक्चर्स को देख लिया, जिसमें रेशनल नंबर के कॉन्सेप्ट्स मैंने बताए हैं, जिसमें कि नंबर सिस्टम, एलसीएम, एचसीएफ और फ्रैक्शंस एंड डेसिमल नंबर्स को हमने कंप्लीट किया है। वो वीडियो लगभग दो घंटे के आसपास की है। उस वीडियो को सबसे पहले कंप्लीट करिए, उसके बाद ये वीडियो देखना स्टार्ट करिए। तो चलिए शुरू करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि अगर आपने ये कॉन्सेप्ट की वीडियो को देख लिया है तो आज हमारी बारी है सेकंड क्लास की। आज हमारा दूसरा दिन है और यहाँ पे हम क्वेश्चंस को करने वाले हैं रेशियल नंबर्स रिलेटेड। जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं पास्ट ईयर्स में उनको हम देखने वाले हैं। क्वेश्चंस के पैटर्न को देखेंगे, किस तरीके से क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, उसी तरीके के क्वेश्चंस हम सॉल्व करने वाले हैं। चलिए, हमेशा की तरह मैं आपको बता देता हूं कि अगर आप मेरे साथ पढ़ना चाहते हैं, इन रूल्स को फॉलो करना होगा। वो रूल्स क्या हैं एक बार फिर से ध्यान रखिए। अगर आपके पास नोटबुक और पेन नहीं है, सबसे पहली कंडीशन नोटबुक और पेन के साथ आप, आपको बैठना होगा। किसी और की क्लास होगी जहां पे केवल आप वीडियोस देखते होंगे और चले जाते होंगे। यहाँ पे वही बच्चे पढ़ते हैं जो बिल्कुल सीरियस तरीके से पढ़ाई करते हैं। नोटबुक और पेन के साथ में आपको आना है मेरे साथ अगर आप पढ़ाई कर रहे हो तो। ये रूल्स फॉलो करना है। इसके अलावा खुद के नोट्स बनाने हैं, आपको डिपेंडेंट नहीं रहना है कि पीपीटी मिलेगी, पीडीएफ मिलेगा। इसके अलावा वीडियो देखते समय बीच में छोड़ के नहीं जाना है कि नोटिफिकेशन आ गया व्हाट्सएप का, इंस्टाग्राम पे कोई मैसेज आ गया, वहां पे पहुंच गए, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। जो बच्चे ऐसा करते हैं ना, उनका कभी सिलेक्शन होता ही नहीं है, उनका Sainik School में एडमिशन होता ही नहीं है। क्यों? उनके अंदर डेडिकेशन ही नहीं है पढ़ने का। इसके अलावा रिवीजन जरूर करना है। जैसे कि आज हमारी सेकंड क्लास है तो पिछली क्लासेस में जो आपको पढ़ाया गया है उसको रिवीजन जरूर करना है। क्वेश्चंस के बीच में, जो क्लासेस के बीच में जो क्वेश्चंस दिए जाते हैं उनको भी आपको सॉल्व करना है। इसके साथ साथ होमवर्क डेली का डेली करना है। मैं होमवर्क दूंगा, क्वेश्चंस करा लूंगा, उसके बाद आपको मैं होमवर्क दूंगा पीडीएफ के फॉर्मेट में, उसको आपको घर पे प्रैक्टिस करना है। और बिल्कुल हैंड होल्डिंग सपोर्ट प्रोवाइड कराता हूं मैं। इसके अलावा वीडियो देखते समय कंप्लीटली फोकस रहना है। फोकस रहने का मतलब क्या, बहुत सारे लोग क्वेश्चन नहीं पढ़ते, डायरेक्ट सोल्यूशन करना स्टार्ट कर देते हैं। आप जब तक क्वेश्चन नहीं पढ़ोगे, जब तक क्वेश्चन के जैसा एक और क्वेश्चन बनाना नहीं सीखोगे, जब तक आपको उस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो हमें क्वेश्चंस बनाना सीखना है। इस तरीके का एक क्वेश्चन सर ने बता दिया, इसी तरीके से एक और क्वेश्चन आपको बनाना है और सॉल्व करना है। वो कब होगा? जब आप फोकस के साथ पढ़ोगे। और जिन बच्चों को सिलेबस ट्रैकर दिया गया है, सिलेबस को ट्रैक करने के लिए कि यार पहला चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है मैथ्स में, तो ये इसको टिक कर लिया। सिलेबस ट्रैकर दिया जाता है हमारी तरफ से। और जिन बच्चों को नहीं मिला है सिलेबस ट्रैकर, आप मुझे मैसेज कर देना, व्हाट्सएप कर देना, वहां से आपको मिल जाएगा। इसके अलावा मैंने हमेशा बोला है, अगली क्लास अटेंड करने से पहले पिछली क्लासेस का रिवीजन जरूर करना है। और हर क्लासेस के बाद आपको देखना है कि क्या ये रूल्स आज पढ़ते समय आपने फॉलो किए हैं, चाहे आप कहीं भी पढ़ रहे हो, एप्लीकेशन में पढ़ रहे हो, यूट्यूब में पढ़ रहे हो, या फिर वीडियो की लिंक के थ्रू पढ़ रहे हो, कैसे भी पढ़ रहे हो, आपको ये रूल तो फॉलो करना ही पड़ेगा। अगर आप ये रूल फॉलो करेंगे डेफिनेटली आपका सिलेक्शन होगा। चलिए बात करते हैं आज की क्लासेस के बारे में। देखिए आज हम पढ़ने वाले हैं कंप्लीट क्वेश्चन। क्यों? ये देखिए, ये सिलेबस है और हर बार सिलेबस में आपको रिकॉल कराता रहूंगा। रेशनल नंबर के हमने कॉन्सेप्ट पढ़ लिए हैं पहली, पहली क्लास के अंदर, और आज हम इसके करने वाले हैं क्वेश्चंस। क्वेश्चंस करेंगे, क्वेश्चंस के पैटर्न देखेंगे कि किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये कंप्लीट सिलेबस है और आगे आने वाली क्लासेस में linear equation in one variable हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि पिछली क्लासेस में क्या पढ़ा है, आज क्या पढ़ रहे हैं और आगे आने वाली क्लासेस में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो आगे आने वाली क्लासेस में linear equation in one variable हम कंप्लीट करने वाले हैं। इसी तरीके से पूरा पैटर्न हमारा चलेगा जिस तरीके से मैथ्स का सिलेबस दिया हुआ है। और मैथ्स का सिलेबस आपको पता है 50% वेटेज रखता है आपके एग्जाम्स में। चलिए आगे बढ़ते हैं और आज हम करने वाले हैं Sainik School class 9th के लिए जो बच्चे प्रिपेयर कर रहे हैं, मैथ्स में हम क्वेश्चंस करने वाले हैं रेशनल नंबर से रिलेटेड। तो आज की क्लास का जो पहला क्वेश्चन है, नोटबुक और पेन पेपर में लिखिए पहला क्वेश्चन और सॉल्व करने की कोशिश करेंगे आप। ये जो पहला क्वेश्चन है ना, ये पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा, I hope, ये है आपका पहला क्वेश्चन आज का। इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है आपको। कैसे सॉल्व करोगे? मैंने हमेशा कहा है और बार-बार इस बात को रिपीट करता हूं कि जब भी आपके सामने क्वेश्चंस आते हैं ना, जब भी आपके सामने क्वेश्चन आए, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना सीखो, उसको समझना सीखो कि यार एक्चुअल में इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है। ठीक है यार, हम थोड़ा स्पीड में नहीं चलेंगे, आराम आराम से करेंगे, हमें क्वेश्चन बनना चाहिए। स्पीड से ज्यादा आपकी एक्यूरेसी मैटर करती है। आप एक्यूरेट हैं, क्वेश्चन सही कर रहे हैं, वो बहुत मैटर करता है। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ते हैं। लिखा है if I If one x two y six z is a number. अब यहाँ पे आप देख पा रहे हो, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है वन, और इस एक डब्बा बना देता हूं, यहाँ पे x है, यहाँ पे लिखा हुआ है टू, फिर यहाँ पे y है, फिर यहाँ पे सिक्स, यहाँ पे z है। अब बोल रहा है कि डिविजिबल बाय नाइन, नाइन की डिविजिबिलिटी रूल आपने पढ़ा है, उसमें हम क्या करते हैं, कॉन्सेप्ट अगर आपने पढ़ा है कि नाइन के डिविजिबिलिटी रूल में हम क्या करते हैं, सबसे पहले जो नंबर्स दिए होते हैं, जो नंबर दिया होता है उसके डिजिट को हम प्लस करते हैं, सारे डिजिट्स को हमें प्लस करना है। और हमें पूछा गया है कि then the least value of x plus y plus z, यानी कि यहाँ पे अगर x है, यहाँ y है, यहाँ z है, तो सबसे छोटी वैल्यू क्या होगी x plus y plus z की, जिससे कि ये नंबर डिविजिबल हो जाएगा नाइन का, नाइन का ये नंबर डिविजिबल होना चाहिए। चलिए इस नंबर को हम प्लस कर लेते हैं, वन plus two plus six कितना हो जाएगा, वन और टू थ्री, थ्री और सिक्स नाइन। ये नंबर तो नाइन से डिविजिबल होगा क्योंकि इसका जो सम आ रहा है वो नाइन आ रहा है। अच्छा, चार ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसके थ्रू हम देख सकते हैं। अगर मैं जीरो रख दूं, अगर मैं इन तीनों का x plus y plus z का जीरो रख दूं तो भी नंबर हमारा नाइन से डिवाइड हो जाएगा। लेकिन अगर वन रखूंगा और तीनों को प्लस कर रहा हूं जो कि नाइन आ रहा है, वन प्लस करूंगा तो टेन होगा, ये ऑप्शन तो हमारा होगा नहीं। अगर मैं सिक्स रखता हूं, अगर मैं सिक्स रखता हूं तो नाइन और प्लस सिक्स, इस नाइन में सिक्स को प्लस करना है, यानी कि x plus y plus z और x plus y plus z अगर सिक्स रखोगे तो क्या हो जाएगा, फिफ्टीन होगा, और फिफ्टीन जो है नाइन से डिविजिबल नहीं होता है। और नाइन रखेंगे तो क्या हो जाएगा, एटीन होगा, और एटीन जो नाइन से डिविजिबल हो जाएगा। लेकिन जीरो और नाइन में हमें देखना है कौन सा नंबर, लिस्ट नंबर। तो आपको पता होगा कि इसका जो सही आंसर है वो क्या होगा, वो होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि जीरो। यहां पे जो वैल्यू है वो क्या होगी, ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। क्यों, हमसे न्यूनतम मान पूछा है, न्यूनतम मान हमसे पूछा गया है, और न्यूनतम मान क्या होगा, जीरो होगा। और आई होप कि ये क्वेश्चन आप समझ पाए होंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस को लिखिए, सॉल्व करने की कोशिश करिए। चलिए एक और क्वेश्चन देता हूं मैं आपके सामने, और इसी तरीके का क्वेश्चन, सेम सिमिलर क्वेश्चन मैं आपको देने वाला हूं, और आई होप कि आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करोगे। चलिए इस क्वेश्चन को देखिए आपके सामने, ये दूसरा क्वेश्चन है। यहां पे केवल z की वैल्यू हमें पता करनी है, और z की वैल्यू पता करके आपको बतानी है कि वो z का वो कौन सा मान है जो नाइन के लिए डिविजिबल होगा। सेम वही process, two one four seven one, यहाँ पे z है कोई एक वैल्यू, और फिर एट। आप मुझे बताओ कि क्या होगा। सबसे पहले इन सारे नंबर्स को प्लस करो, और देखो कि प्लस करने के बाद जो नंबर आ रहा है वो नाइन से डिविजिबल हो रहा है या नहीं हो रहा है। फिर इन ऑप्शंस में से हम ट्राई करते हैं। चलिए नंबर को प्लस करना स्टार्ट कर देते हैं। इस क्वेश्चन को करिए आप, ऑप्शन बताइए कि क्या होगा, कमेंट बॉक्स में बताइए। आपको कुछ सेकंड्स का टाइम देता हूं मैं इस क्वेश्चन को करने के लिए। करेक्ट, टू और वन थ्री, थ्री और फोर सेवन, सेवन और सेवन फोर्टीन, फोर्टीन और वन फिफ्टीन, फिफ्टीन और एट, फिफ्टीन और एट कितने हो जाएंगे? फिफ्टीन में फाइव को प्लस करोगे ट्वेंटी और थ्री प्लस कर दो ट्वेंटी थ्री आ जाएगा। ट्वेंटी थ्री नाइन से डिविजिबल नहीं है, लेकिन ट्वेंटी थ्री में फोर को अगर हम प्लस कर देते हैं, ट्वेंटी थ्री में अगर हम फोर को प्लस कर देते हैं तो ट्वेंटी थ्री प्लस फोर क्या हो जाएगा? ट्वेंटी सेवन, जो कि नाइन से डिविजिबल है। फाइव को प्लस करेंगे डिविजिबल नहीं होगा, सेवन को प्लस करेंगे डिविजिबल नहीं होगा, एट को प्लस करेंगे डिविजिबल नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो हमारा फर्स्ट है वही आप, सॉरी ऑप्शन नंबर जो, एक सेकेंड कुछ गड़बड़ हो रहा है, ये एट को हमने प्लस नहीं करा, पता है, इस एट को हमने प्लस नहीं करा है। ऑप्शन नंबर जो है इसमें हमें चेक करना पड़ेगा, एक सेकेंड, एक बार हम क्वेश्चन देख लेते हैं अच्छी तरीके से कि क्या होगा। इसमें ऑप्शन नंबर सी आ रहा है आंसर। चलिए फिर से देखते हैं इस क्वेश्चन को। यहां पे क्या दिया हुआ है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो। इस क्वेश्चन में लिखा हुआ है two one four seven one, यहाँ पे कौन सा ऐसा नंबर होगा जो इससे डिविजिबल होगा। चलिए एट और वन नाइन, नाइन और वन टेन, टेन और टू ट्वेल्व, ट्वेल्व और फोर सिक्सटीन, सिक्सटीन और सेवन, सिक्सटीन प्लस सेवन कितना हो जाएगा ये, सिक्सटीन और सेवन ट्वेंटी थ्री हो जाएगा, करेक्ट, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री में अगर मैं फोर को प्लस कर देता हूं, ट्वेंटी थ्री में अगर फोर को प्लस कर देता हूं तो ये नंबर नाइन से डिविजिबल हो। Find the value of z which is number divisible by nine. अगर यहाँ पे मैं फोर रख देता हूं तो ये भी नंबर ट्वेंटी सेवन, फोर भी सही है, करेक्ट, फोर ही सही होगा। और इसमें सेवन अगर प्लस कर देते हैं तो अगर हम इसमें सेवन प्लस करेंगे तो ट्वेंटी थ्री प्लस सेवन थर्टी हो जाएगा। ट्वेंटी थ्री प्लस सेवन क्या हो जाएगा, थर्टी हो जाएगा। और थर्टी जो है वो नाइन से तो डिविजिबल नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वही करेक्ट है, फोर जो है वही करेक्ट है, इसके अलावा कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है। ये जो ऑप्शन है वो गलत, गलत है आंसर इसका, जो यहाँ पे आ रहा है ना वो आंसर गलत है, करेक्ट। चलिए यहाँ पे आगे बढ़ते हैं। इफ अ नंबर, यहां पे लिखा हुआ है फाइव सेवन थ्री, क्या लिखा हुआ है, फाइव सेवन थ्री एक्स और वाई।
देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, अपनी कॉपी में क्वेश्चन को नोट डाउन करिए, उसके बाद क्वेश्चन सॉल्व करिए और मुझे बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। हमें इसमें चेक करके बताना है कि नंबर 90 से डिवाइड होगा या, या नहीं होगा। 90 से डिवाइड करना है ना, तो आपको देखना होगा ये नंबर 9 से और 10 से डिवाइड होना चाहिए। तो 10 से डिवाइड होने का रूल बहुत सिंपल है, लास्ट में जीरो आना चाहिए। कोई भी नंबर 10 से जब भी डिवाइड होगा जब उसके लास्ट में जीरो होगा, यानी कि हमारी जो एक वैल्यू है y की वो तो जीरो होगी। अब हमें बस x की वैल्यू को चेकआउट करना है, तो 5 और 7 और 3 15 हो जाएंगे। 15 प्लस x की कौन सी वैल्यू रखूंगा तो वो 9 से डिवाइड हो जाएगा। x में अगर हम 6 रख देते हैं, 15 में अगर हम 6 को प्लस करते हैं तो 21 हो जाएगा। 15 में अगर 6 को प्लस करते हैं 21 होगा, जो कि 9 से डिविजिबल तो नहीं होगा। अच्छा, 15 में अगर 9 को प्लस कर दें तो 15 में अगर 9 को प्लस कर देंगे तो वो हो जाएगा हमारा 24, 24 होगा, और 24 भी हमारा 9 से डिविजिबल तो नहीं होगा। अच्छा, 3 रख देंगे तो 18 हो जाएगा, और 18 जो है वो 9 से डिविजिबल है। 3 रखने पे 18 जो है वो 9 से डिविजिबल है, एक नंबर तो हमारा ऑलरेडी 0 है, y तो हमारा फिक्स हो गया, तो x प्लस वाई क्या हो जाएगा, x प्लस वाई हो जाएगा 3 प्लस 0 यानी कि 3। सो ऑप्शन नंबर जो है इसका, जो C वाला ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है। जो ऑप्शन नंबर C है वही इसके अंदर राइट आंसर होगा। इसी तरीके के क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आएंगे, डिविजिबिलिटी रूल से रिलेटेड आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन ज्यादा पूछे जाते हैं। तो आप पैटर्न को समझिए, जब आप पैटर्न समझेंगे ना तो आपको चीजें अच्छी तरीके से समझ आएगी। यहां पे लिखा है the product of all prime numbers. पता है सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आती है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि बच्चों को प्राइम नंबर के बारे में पता ही नहीं है कि प्राइम नंबर होता क्या है। क्यों ये पता कैसे चलेगा? ये पता आपको लगेगा जब आप कॉन्सेप्ट अच्छे से करोगे। चलिए मैं आपको हिंट देता हूं, इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। प्राइम नंबर वे नंबर होते हैं जो खुद से डिवाइड होते हैं। प्राइम नंबर वे नंबर होते हैं जो खुद से डिवाइड होते हैं। तो आपको ये देखना है 80 और 90 के बीच में प्राइम नंबर कौन से हैं।
उनको देखना है और उनका मल्टीप्लिकेशन करके आंसर बताना है। आप मुझे बताओ 80 और 90 के बीच में कौन कौन से ऐसे नंबर हैं जो कि प्राइम नंबर की कैटेगरी में आते हैं, ये आपको बताना है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, जब तक मैं पानी पी लेता हूं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, करेक्ट करिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए और मुझे बताइए कि इसका करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। प्राइम नंबर आपको बताना है कि प्राइम नंबर कौन कौन से हैं और कैसे आप इनके आंसर्स को फाइंड आउट कर सकते हो। बताइए, क्या 81 हमारा प्राइम नंबर है? बिल्कुल भी नहीं है। 82 वो भी नहीं है। 83, यस, 83 हमारा प्राइम नंबर है। तो पहला जो हमें नंबर मिलेगा 80 और 90 के बीच में पहला 83 मिलेगा। दूसरा जो हमें नंबर मिलेगा 80 और 90 के बीच में जो कि प्राइम नंबर है वो है हमारा 87। और इस नंबर का मल्टीप्लिकेशन करो। अब देखिए शॉर्टकट बता रहा हूं मैं आपको, सेवन थ्री जा एटी सेवन डिविजिबल है किसी नंबर से? एटी, एटी सेवन है, एटी, एटी नाइन होगा, एटी सेवन तो डिविजिबल है यार, एटी नाइन होगा, सॉरी एटी नाइन होगा, एटी नाइन होगा, एटी सेवन तो डिविजिबल हो जाएगा ना, एट और सेवन फिफ्टीन हो जाएंगे जो कि थ्री से डिविजिबल है, तो वो हमारा प्राइम नंबर नहीं है। एटी नाइन है, किसी नंबर से डिवाइड नहीं होगा, एटी नाइन खुद से डिवाइड होगा। तो एटी नाइन में एटी थ्री का मल्टीप्लिकेशन करो, eighty three multiplied by eighty nine. कैसे आप लोग करते हो मल्टीप्लिकेशन? ऐसे करते हो? ऐसा करना छोड़ दो। नाइन का थ्री में देखो, एक शॉर्टकट बताता हूं मैं मल्टीप्लिकेशन करने का, शॉर्टकट सीखो, शॉर्टकट सीखो। क्रिस क्रॉस मेथड से फास्ट मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं। 83 लिया हुआ है, दिखा हुआ है, और 89 इसी का मल्टीप्लिकेशन करना है। देखो ध्यान से समझना आप मल्टीप्लिकेशन, आप वैसे भी करके आंसर निकाल सकते हो। 9 और 3 का मल्टीप्लिकेशन करोगे क्या हो जाएगा, 27, कैरी आ गई आपकी 2। अब हमें क्रॉस में मल्टीप्लिकेशन करना है, क्रॉस में मल्टीप्लिकेशन करना है। नाइन एट जा सेवेंटी टू और एट थ्री जा ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी एट थ्री जा ट्वेंटी वन, सॉरी एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, चौबीस, अट्री के चौबीस और नौ बहत्तर, सेवेंटी टू और ट्वेंटी फोर, सेवेंटी टू और ट्वेंटी फोर कितना हो जाएगा? नाइन्टी सिक्स, नाइन्टी सिक्स होगा। और कैरी पहले से ही है तो 96 और ये 2 हमारे हो जाएँगे 98। कितने हो जाएँगे? 98। तो 98 का 8 आ गया, फिर 9 कैरी आ गए, एट एट जा 64 और 64 में अगर हम 9 प्लस कर देंगे तो 73 हो जाएगा। तो 7387 इसका करेक्ट आंसर होगा। Seven three eight, seven three eight seven is the right answer. Criss cross method से, क्रिस क्रॉस मेथड में क्या करते हैं, सबसे पहले इस नंबर का मल्टीप्लिकेशन करते हैं, फिर क्रॉस में करते हैं और फिर इसका कर देते हैं। इस नंबर का पहले इसका किया, फिर इन क्रॉस का किया, फिर इसका किया, और जो उसके नंबर है उनको हम प्लस करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। एक लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन है, ये लॉजिक बेस्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन को लिखिए, which statement among the following is not true. कौन सा ऐसा स्टेटमेंट है जो सही नहीं है? और ये आप कब बता पाओगे? जब आपने मेरी पिछली वीडियोस को ध्यान से देखा होगा, वहाँ पे मैंने कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल्ड में आपको पढ़ाए हैं और यहाँ पे लिखा हुआ है every natural number is a integer. क्या हर एक नेचुरल नंबर एक इंटीजर है? दूसरा लिखा हुआ है क्या हर नेचुरल नंबर एक रियल नंबर है? Every real number is a rational number. क्या हर एक रियल नंबर एक रेशनल नंबर है क्या? नहीं, इरेशनल भी हो सकता है। और every integer is a rational number, क्या हर एक इंटीजर एक रेशनल नंबर है क्या? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा कि जो इनकरेक्ट आंसर है, बोला है कि कौन सा सही नहीं है, इसमें से ये वाला जो है ना वो सही नहीं है। क्यों? ये बोल रहे हैं कि क्या हर रियल नंबर एक रेशनल नंबर होता है? नहीं, इरेशनल भी हो सकता है। Every real number is a rational number, ये जो स्टेटमेंट है वो सही नहीं है और हमें बताना था कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। देखिए, जब आप क्वेश्चन को पढ़ते हो ध्यान से तभी आपको क्वेश्चंस बनते हैं, जब भी आपको क्वेश्चंस बनेंगे। Find the sum of all prime numbers that are not larger than 17. 1 से लेकर के 17 के बीच में जितने भी प्राइम नंबर हैं उन सभी प्राइम नंबर्स को प्लस करके आंसर बताना है। 2 आपका प्राइम नंबर है, 3 आपका प्राइम नंबर है, 7 आपका प्राइम नंबर है, 11 आपका प्राइम नंबर है, 13 आपका प्राइम नंबर है और 17 आपका प्राइम नंबर है, जो 17 से बड़े नहीं होने चाहिए। इन सबको प्लस कर दो, 2 और 3 5, 5 और 7, 7 और 5 कितने हो जाएँगे? 7 और 5 हो जाएँगे 12, 12 और 11 ट्वेल्व और इलेवन कितने हो जाएँगे? ट्वेंटी थ्री। ट्वेंटी थ्री में थर्टीन को प्लस करोगे कितने हो जाएँगे? थर्टी सिक्स। और थर्टी सिक्स में सेवनटीन को प्लस कर दोगे तो कितने हो जाएँगे? ये हो जाएगा आपका सिक्स सिक्स ट्वेल्व और ये वन थर्टीन और ये फोर्टी थ्री। फोर्टी थ्री और फोर्टी थ्री है क्या कहीं भी आंसर आपका? फोर्टी वन फोर्टी थ्री है क्या? कुछ मिस हो रहा है लग रहा है यहाँ पे। टू है और यस टू है, थ्री है, सेवन है, टू है, थ्री है, फाइव भी तो है, फाइव भी तो खुद से डिवाइड होता है, तो फाइव एक और प्लस कर लो यहाँ पे, तो फोर्टी थ्री और plus five forty eight, forty eight या फिफ्टी एट होगा ना, फिफ्टी एट होगा। ध्यान से देखो आप इस क्वेश्चन को, इन सबको प्लस करो, जितने भी प्राइम नंबर हैं उन सबको प्लस करना है आपको। फाइव मिस हो गया था हमारा, चलिए जितने भी प्राइम नंबर है उनको हम प्लस कर लेते हैं और फिर हम देखते हैं कि इसका आंसर क्या होगा। करेक्ट, देखिए सबसे पहला आपका प्राइम नंबर है टू, फिर आपका प्राइम नंबर है थ्री, फाइव भी हमारा प्राइम नंबर है, सेवन भी हमारा प्राइम नंबर है, नाइन नहीं है, क्यों? नाइन थ्री से डिवाइड हो जाता है। इलेवन है हमारा प्राइम नंबर, थर्टीन है हमारा प्राइम नंबर और सेवनटीन हमारा प्राइम नंबर है। देखिए सेवनटीन में थ्री को प्लस कर दो ट्वेंटी हो जाएगा, करेक्ट। ट्वेंटी और ये फाइव, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव और टू, ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन में, ट्वेंटी सेवन में थर्टीन प्लस कर दो तो ये हो जाएगा फोर्टी, और फोर्टी में ये एटीन प्लस कर दो फिफ्टी एट, फिफ्टी एट आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इसका जो सही आंसर है वो होगा fifty eight, fifty eight is the right answer. इस क्वेश्चन को करो, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। यूनिट डिजिट बताना है आपको, यूनिट डिजिट बताना है कि क्या होगा। Find the unit digit of product 120 to the power 173। वैसे तो एक्सपोनेंट्स, अ, हम पढ़ेंगे तो वहाँ भी शायद कर सकते हैं, लेकिन हाँ ये क्वेश्चन अगर आ गया है तो इसको सॉल्व भी करेंगे हम, करेक्ट। और इसमें पावर का गेम है, किसका गेम है? इसमें पावर का गेम है और पावर के गेम को हमें समझना पड़ेगा। चलिए कुछ बेसिक से कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूं, आप एक पैटर्न को नोटिस कर पाओगे, ध्यान से समझना। इसका लास्ट नंबर है two, two to the power अगर वन रहती है तो टू होगा, टू टू दी पावर अगर फोर रहती, सॉरी बहुत फास्ट चल रहा हूं ना मैं, फोर होगा। ध्यान से समझना मेरी बात, ध्यान से समझना, पावर का गेम समझ पाओगे आप। टू टू दी पावर अगर थ्री रहता है, कॉन्सेप्ट भी ही बता रहा हूं मैं यूनिट डिजिट को फाइंड आउट करने का, और टू टू दी पावर अगर फोर रहती है तो एट टू जा सिक्सटीन हो जाएगा, क्लियर है। और टू टू दी पावर अगर फाइव रहती है तो टू थर्टी टू हो जाएगा। मतलब पता है क्या होगा, मतलब ये है कि यहाँ पे यूनिट डिजिट तो इसका टू हो गया, यहाँ पे यूनिट डिजिट फोर हो गया, यहाँ पे यूनिट डिजिट एट हो गया, यहाँ पे यूनिट डिजिट सिक्स हो गया। ये एक पैटर्न आ गया। फिर उसके बाद भी देखिए यहाँ पे यूनिट डिजिट इसका टू होगा। इसी तरीके से टू टू दी पावर अगर सिक्स करोगे तो इसका जो यूनिट डिजिट होगा सिक्सटी फोर और ये फोर आएगा यहाँ पे, यानी फिर से ये पैटर्न रिपीट होगा। मतलब हर फोर के बाद में वो पैटर्न रिपीट होता है, मतलब ये फोर का पैटर्न बन गया, फिर अगले फोर में ये पैटर्न बनेगा टू में। तो हमें अगर ऐसा कर लें, हम 173 को फोर से डिवाइड कर देते हैं, क्योंकि हर फोर के बाद में एक साइकिल बन रही है ना, हर फोर के बाद में एक साइकिल बन रही है, वन टू थ्री और फोर, यहां से घूम करके एक साइकिल कंप्लीट हो जा रही है और फिर वही एक पैटर्न रिपीट हो रहा है। अभी हमने देख लिया है वो चीज। 173 को 4 से डिवाइड करना है। अब आपका गेम ये है कि 173 को 4 से डिवाइड करना है, तो 4 से अगर डिवाइड करोगे, 4 4 जा 16, 1 और 3 होगा, 4 3 जा 12, रिमाइंडर 1 बचा। मतलब बस हमें यह देखना है टू टू दी पावर वन का क्या होगा, क्योंकि फोर से डिवाइड करने के बाद में एक ही एक्स्ट्रा रिमाइंडर आ रहा है, तो टू टू दी पावर वन क्या होगा, टू टू दी पावर वन हो जाएगा टू, यानी कि जो इसका यूनिट डिजिट आएगा, इसका जो यूनिट डिजिट आएगा वो क्या आने वाला है, वो आने वाला है two. So right answer is two. इस तरीके से यूनिट डिजिट के कॉन्सेप्ट को आप सॉल्व करोगे, पैटर्न देखोगे, लास्ट में क्या उसका पैटर्न क्या आ रहा है, फिर उसको डिवाइड करके हम उसको सॉल्व कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन के बारे में। एक और क्वेश्चन है, सेम उसी तरीके का है। अब फोर में पैटर्न देखिए, फोर वाले नंबर में यहां पे भी फोर है और यहां भी फोर है। तो अगर हम, अगर कोई भी ऐसा नंबर जिसके बेस में अगर कुछ दिया रहता है, जिसके बेस में अगर कुछ दिया रहता है, यानी कि अगर a to the power m plus a to the power n, तो हम उसको क्या कर सकते हैं, A to the power m plus n कर सकते हैं क्या? अगर a to the power m multiply a to the power n रहता है तो हम a to the power m plus n करते हैं। ठीक है, अलग अलग निकाल के भी हम प्लस कर सकते हैं और बता सकते हैं कि इसका यूनिट डिजिट का सम क्या होगा। तो फोर का पैटर्न हम सबसे पहले फाइंड आउट करने की कोशिश करते हैं। Four to the power one, four to the power two, four to the power three, four to the power four, four to the power five. इसको हम देखते हैं कि क्या होगा। देखिए फोर टू दी पावर तो फोर होगा, फोर फोर जा सिक्सटीन यानी कि सिक्स हो गया, और सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर, फिर फोर होगा। सिक्सटीन में अगर फोर का फोर होगा, फिर फोर का करेंगे तो सिक्सटी फोर, फिर सिक्स हो जाएगा। सिक्सटी फोर में अगर हम जी ये जो फोर आ रहा है हमारा, four to the power four, four sixteen multiplied by sixteen, six six thirty six, six आ जाएगा। इसमें फोर सिक्स फोर सिक्स आ रहा है, यानी कि देखोगे तो यही पैटर्न रिपीट हो रहा है। तो आप टू का डिवाइड कर दो या फिर फोर का कर दो, बात बराबर होगी। तो मैं थ्री सेवेंटी टू में टू का डिवाइड कर देता हूं, क्योंकि हर टू डिजिट्स के बाद में वो रिपीट हो रहा है। तो 372 में अगर हम टू का डिवाइड करते हैं, टू वन जा टू, वन, करेक्ट, और फिर यहाँ पे आ जाएगा हमारा कंप्लीटली, और टू, और यहाँ ये हो जाएगा सेवन, टू सिक्स, टू एट जा सिक्सटीन, और फिर वन टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व। ये तो कंप्लीटली हमारा आ गया, जिसके यूनिट डिजिट में क्या आएगा हमारा सिक्स आएगा। अब हमें इसमें देखना है कि क्या हो रहा है, एक एक्स्ट्रा जा रहा है, तो अगर 372 होता, 372 होता, अगर 370, अ, 372 होता, एक एक्स्ट्रा बच, बचेगा इसमें, एक एक्स्ट्रा बचेगा, यानी कि ये जो नंबर आएगा वो फोर आएगा, यहाँ पे यूनिट डिजिट में फोर आएगा। तो यहाँ पे यूनिट डिजिट आपका सिक्स आया, यहाँ पे फोर आया, फोर और सिक्स टेन हो गया, यानी कि यूनिट डिजिट क्या आ जाएगी, जीरो हो जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा जीरो। समझ पा रहे हो आप कैसे क्वेश्चन करना है? इस क्वेश्चन में सबसे पहले हमें पैटर्न फाइंड आउट करना है कि यार इसमें मैंने डिवाइड करके देखा, कंप्लीटली डिविजिबल है, यानी कि सिक्स, क्योंकि फोर के बाद सिक्स आ रहा है, दूसरे नंबर पे सिक्स आ रहा है। यहां भी हमने डिवाइड किया, डिवाइड सेम है, बस एक नंबर एक्स्ट्रा है, यानी एक एक्स्ट्रा आ रहा है, तो सिक्स के बाद फिर एक एक्स्ट्रा, यानी कि four, four to the power one, यानी कि फोर, फोर और सिक्स को प्लस कर दिया ten, last digit zero, unit digit हमें केवल पता करना था। इस तरीके से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो यूनिट डिजिट में। अगले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, एलसीएम एचसीएफ का कॉन्सेप्ट। पता है क्या होता है?
हम क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ते, और जब हम क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ते ना तो क्वेश्चन हमसे बनते भी नहीं है। ये फैक्ट है। जब हम क्वेश्चन ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तो क्या गारंटी है कि क्वेश्चन हमसे बनेगा? इस बात की कोई गारंटी नहीं है कि क्वेश्चन आपसे बनेगा। क्यों? क्योंकि आपने क्वेश्चन ही ध्यान से नहीं पढ़ा है। जब ध्यान से पढ़ोगे नहीं तो क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाओगे। एक फॉर्मूला हमने बताया था आपको जब एलसीएम एचसीएफ पढ़ाया था, the LCM of two numbers, दो नंबरों का जो मल्टीप्लीकेशन होता है वो हमेशा उसके एलसीएम और एचसीएफ के मल्टीप्लीकेशन के बराबर होता है। दो नंबरों का जो मल्टीप्लीकेशन होता है हमेशा उसके एलसीएम एंड एचसीएफ के मल्टीप्लीकेशन के बराबर होता है। ये चीज आपने पढ़ी है। क्वेश्चन को कॉपी में लिखिए और इस वाले फॉर्मूले से सॉल्व करिए। The LCM of two numbers is 550। हमें एलसीएम के बारे में क्वेश्चन में दिया हुआ है, एलसीएम हमें दिया हुआ है इस क्वेश्चन का 520, एचसीएफ भी दिया हुआ है 4, और इसके अलावा और दिया हुआ है कि एक नंबर 52 है, दूसरे नंबर के बारे में हमें पता नहीं है। तो दूसरा नंबर अगर हमें फाइंड आउट करना है ना, तो ये 50, 150 में 4 का मल्टीप्लाई करके और ये जो नंबर है वो डिवाइड में आ जाएगा 52, 52 से ये 10 बार में कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी कि जो सेकंड नंबर आएगा वो आएगा आपका 40। देखो ऑप्शन नंबर कौन सा आपका करेक्ट है। ऑप्शन नंबर जो ए है ना वही आपका करेक्ट आंसर होगा। मेहनत तो आपको करनी पड़ेगी, बिना मेहनत के कुछ भी नहीं होने वाला। कॉन्सेप्ट ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। अगर आपको चीजें समझ नहीं आ रही है ना, वापस से जाओ उस वीडियो को ध्यान से देखो, कॉन्सेप्ट को पढ़ो। और मैं कहता हूं बार-बार कि जब तक आप कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ोगे, जब तक आप कॉन्सेप्ट नहीं पढ़ोगे, जब तक आप कॉन्सेप्ट नहीं सीखोगे, जब तक आपको क्वेश्चन नहीं बनेंगे। और कॉन्सेप्ट उन्हीं बच्चों को समझ आते हैं जो बच्चे लिख लिख करके पढ़ते हैं। लिखने में आपका फोकस रहता है ना, वीडियो पे पॉज करते हो, लिखते हो। देखो एक चीज मैं बताता हूं आपको, जब भी आपको लगे ना कि यार पढ़ने का मन नहीं हो रहा है, आप इंस्टाग्राम पे टाइम अपना वेस्ट करते हो, करते हो ना इंस्टाग्राम पे टाइम वेस्ट। चलिए इस क्वेश्चन को करिए और बताता हूं मैं कुछ चीजें ही बताऊंगा आपको। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो इंस्टाग्राम पे अपना टाइम वेस्ट करते हैं, राइट।
ये बताओ, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, जितनी भी सोशल मीडिया है, हर कोई आपसे आपका समय लेना चाहता है, हर कोई आपका आपसे समय लेना चाहता है। आपको ये देखना है कि आप जो समय दे रहे हो, क्या आप वहां से कुछ सीख रहे हो या आपके दिमाग के अंदर कचरा बढ़ रहा है, या आपका दिमाग डस्टबिन थोड़ी है कि हर कोई जो चाहे वो आपको रख दे, जिसको मर्जी वो रख दे। हम स्क्रॉल कर रहे हैं, कोई वीडियो आ रही है, वो आ जा रही है आपके दिमाग में, फिर वो घूमने लग जा रही है, इमेजिनेशन में जी रहे हैं। आप अपने दिमाग को कंट्रोल करिए, नहीं तो टेक्नोलॉजी आपको कंट्रोल करना स्टार्ट कर देगी, आपको पता भी नहीं लगेगा। आपने देखा होगा ना बहुत बार कि हम कोई चीज़ परचेज करने वाले हैं, खरीदने वाले हैं, और हमने अमेजोन पे या फिर शॉपिंग साइट्स पे जो भी चीज़ें हमने देखी, और जब हम यूट्यूब स्क्रॉल करते हैं तो वहाँ पे हमें उसी तरीके के एड्स दिखाई देते हैं। मतलब पता है आपको कोई और कंट्रोल कर रहा है, आपको कोई और कंट्रोल कर रहा है। आपको समझना पड़ेगा, आपको अपने स्कूल का भी वर्क करना है, साथ में प्रिपरेशन भी करनी है, तैयारी करना है। यार एक बार अच्छी तरीके से चार महीने ढंग से मेहनत कर लो, सिलेक्शन ले लो Sainik School में, फिर वहां पे आपका जो रूटीन सेट होगा, जो आपका माइंडसेट वहां पे जो डेवलप होगा ना, वो अलग ही लेवल का होगा। देश के लिए कुछ करना है, सैनिक बनना है। क्वेश्चन करिए, इस क्वेश्चन को करिए, करने की कोशिश करिए क्या है। और बहुत सारे लोगों का सपना होता है ना, सपना बोलना छोड़िए, एम बनाइए उसको। जो भी चीजें कहना है, मेरा ये सपना है, मुझे ये बनना, आईएएस बनना, आईपीएस बनना है, सपना बोलना छोड़ो, एम बोलना स्टार्ट करो, अचीव होना स्टार्ट हो जाएगा। एम बनाओ, टारगेट बनाओ, टारगेट बैच का नाम है टारगेट बैच। क्यों टारगेट किया है हमने? कोर्स कंप्लीट करने का, आपको सिलेक्शन दिलाने का। उन्हीं बच्चों का सिलेक्शन होगा जो रूल वाइज पढ़ते हैं। क्वेश्चन देखिए ध्यान से, what is the smallest number that is divisible by 12, 24, 36, 45 and leaves remainder 6 in each case? Question पढ़ के क्या समझ आ रहा है आपको? क्वेश्चन पढ़ करके आप इसमें क्या समझ पा रहे हैं ये बताइए। देखिए क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको समझ में नहीं आ रहा सर इसमें एलसीएम करना है या एचसीएफ करना है। एलसीएम का कॉन्सेप्ट मैंने आपको समझाया है। पता है क्या होता है, कॉन्सेप्ट तो पढ़ लेते हैं, समझ नहीं पाते कहां पे कौन सी चीज लगानी है।
एक बार और ध्यान से क्वेश्चन पढ़िए, क्वेश्चन में ही सारी चीज छुपी हुई है। What is the smallest number, smallest number पूछा है, दैट इज डिवाइडेड बाय, मैंने आपको सिखाया है कि एलसीएम वो लिस्ट कॉमन मल्टीपल होता है जो भी एलसीएम दिया होता है उससे डिवाइड हो जाते हैं। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ सर कि 12, 24, 36, 45 का हमें एलसीएम सबसे पहले निकालना है ताकि हमें ये पता लग जाए कि वो कौन सा, कौन सा छोटा से छोटा नंबर है लिस्ट कॉमन मल्टीपल, वो कौन है जो इन सारे नंबर्स को डिवाइड कर रहा है। चलिए एलसीएम करते हैं। 12, 24, 36, 45। आप भी मेरे साथ कॉपी में करते रहिए, करेक्ट। हो सकता है बहुत बार हम लोग लिखते लिखते गलती कर देते हैं यार, आप भी करिए साथ साथ, मैं भी कर रहा हूँ। टू सिक्स जा ट्वेल्व, ये हो जाएगा ट्वेल्व और ये हो जाएगा एटीन, फोर्टी फाइव, तो डिवाइड हो गई। इसी तरीके से देखो, जिनको एलसीएम नहीं आता ना, एलसीएम निकालने के मेथड्स मैंने आपको बताई है। टू से करोगे, टू थ्री जा सिक्स, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन, फिर फोर्टी फाइव। फिर से करते हैं हम, टू से थ्री आ गया, थ्री टू जा सिक्स, फिर नाइन और फिर फोर्टी फाइव। फिर हम थ्री से करते हैं, थ्री वन जा थ्री, थ्री वन जा थ्री, थ्री थ्री जा नाइन और ये फिफ्टीन। फिर हम थ्री से कर देते हैं, वन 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 और ये फाइव। फिर हम फाइव से करेंगे तो ये पूरा डिविजिबल हो जाएगा। मतलब हमारे पास नंबर क्या क्या है, हमारे पास में नंबर आया है two into two into two into three into three into five. Two two ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, थ्री थ्री ज़ा नाइन इंटू फाइव, एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू इंटू फाइव, क्या हो जाएगा, फाइव टू ज़ा टेन, कैरी वन, थ्री सिक्सटी। बट ये तो आ गया एलसीएम। थ्री सिक्सटी वो नंबर है जिससे कि ट्वेल्व भी डिवाइड हो जाएगा, ट्वेंटी फोर भी डिवाइड हो जाएगा, थर्टी सिक्स भी डिवाइड हो जाएगा और फोर्टी फाइव भी डिवाइड हो जाएगा। आगे के क्वेश्चन में क्या बोल रहा है उसको ध्यान से समझो पहले। Leaves remainder six in each case, विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में शेषफल छह बचता है। बोल रहे हैं क्या जब डिवाइड कर रहे हैं ना तो हमें कंप्लीट डिविजिबल नहीं चाहिए, हमें छह बचना चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, इस नंबर में हमें छह एक्स्ट्रा प्लस करना पड़ेगा।
366 जब इसे डिवाइड करोगे तो हर कंडीशन में छह बचेगा। मैं ये कह रहा हूं, आपके पास में पांच चॉकलेट है, मैं कह रहा हूं कि ऐसे बांटो कि एक आपके पास बचे, तो पांच बांटोगे, पांच बांटोगे तभी तो एक होगा एक्स्ट्रा आपके पास में। इस तरीके से हमें इन क्वेश्चन को सॉल्व करना है। क्वेश्चन के पैटर्न को पकड़िए। इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करिए, खुद क्वेश्चन बनाइए, लिखे जा। ज्यादातर लोग जो पढ़ाते हैं और जो टीचिंग कम्युनिटी में हैं वो ऐसा बोलते हैं कि क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो। मैं कहता हूं कि नहीं, क्वेश्चन को समझो, क्वेश्चन बनाना सीखो, इससे आपका इंटेलेक्ट डेवलप होता है। मैं इस टाइप के पचास क्वेश्चन आपको दे दूं, आप करने लगोगे, बोलोगे अरे बनने लगा। क्वेश्चन को पढ़ करके क्वेश्चन को फ्रेम करना सीखो कि यार इससे और पूछा जा सकता है क्या, क्या ये पूछ सकता है क्या कि ऐसा रिमाइंडर बचे जो कि उस नंबर का एचसीएफ हो। वाह, क्वेश्चन एक और डिफरेंट टाइप का बन गया। यानी कि क्वेश्चन को पकड़ना सीखना है हमें, और ये डेवलप होगा जब आप मेहनत करोगे खुद पे। यार देखो, सोल्यूशन तो हर कोई बता देता है, सोल्यूशन तो हर कोई बता देता है। यहां भी आप बताइए और इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बताइए। सेम क्वेश्चन है, आपके लिए समय देता हूं। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए, इस क्वेश्चन को सॉल्व करिए। चलिए इधर आ जाता हूं मैं। इस क्वेश्चन को सॉल्व करके बताइए क्या होगा इसका answer. Find the least number from the following which is divided by 12, 16, 24, 36, remainder 5, पांच बचना चाहिए। सेम क्वेश्चन है, सेम तरीके का क्वेश्चन है, और आप मुझे बताओगे कि इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। चलिए करिए इस क्वेश्चन को, करिए भाई, करिए, करिए इस क्वेश्चन को, बताइए कि क्या होगा इसका आंसर। करना तो पड़ेगा आपको, थोड़ी मेहनत तो आपको भी करनी पड़ेगी मेरे साथ। करके बताइए, क्योंकि ऑलरेडी मैं इस टाइप के क्वेश्चन आपको बता चुका हूं, और जब मैंने बता दिया है ना तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि इस तरीके के क्वेश्चन को करना है। चलिए अब मैं शुरू करता हूं इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। आप भी अपनी कॉपी में करते रहिए, करेक्ट। देखिए, और जो लोग कर रहे हैं ना वो वीडियो को पॉज करके भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, वीडियो को पॉज करके भी कर सकते हो। क्वेश्चन में आप करना स्टार्ट कर रहे हो। 12, 16, 24, 36 लिखा हुआ है, 12 लिखा हुआ है, 16 लिखा हुआ है, 24 लिखा हुआ है और 36 लिखा हुआ है। सबसे पहले इस नंबर में हम 2 का डिवाइड, बच्चों की तरह हमें पढ़ना है प्यार से एकदम। 6, 8, 12 और यहां पे हो जाएगा 18।
फिर हम टू से करेंगे, इनका एलसीएम निकाल रहे हैं ना, टू थ्री जा सिक्स, टू फोर जा एट, टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू नाइन जा एटीन। फिर हम टू से करने वाले हैं, थ्री टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, फिर नाइन। फिर हम टू से करने वाले हैं, थ्री वन थ्री और नाइन। फिर हम थ्री से करने वाले हैं, थ्री वन जा थ्री, वन वन और थ्री थ्री जा नाइन, फिर एक थ्री आ जाएगा। तो ये कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा नंबर। अब ध्यान से समझना, मेरे पास नंबर क्या आया है, मेरे पास नंबर क्या आया है, two into two into two into two, four time two आ गया और दो बार थ्री है, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन इंटू नाइन। सबसे पहले आपको करना है sixteen into nine. Sixteen into nine करने पे क्या आएगा आपका, वन फोर्टी फोर। कितना जाएगा, वन फोर्टी फोर। क्लियर है? वन फोर्टी फोर में हमें क्या बचना चाहिए, फाइव बचना चाहिए। तो one forty nine, one forty nine is the correct answer, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो आपका करेक्ट ऑप्शन होगा। अगर आपका ऑप्शन नंबर सी है, अपनी पीठ को थपथपाइए, बोलिए yes I can do it, मैं कर सकता हूं सर। बिल्कुल आप कर सकते हो और आप तो फोड़ सकते हो। चलिए एक क्वेश्चन बताइए, सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या जो 16, 20 और 20, 24 को हर से डिवाइड हो जाए, निकालिए एलसीएम। एलसीएम निकालना है इन क्वेश्चंस में, एलसीएम निकालो और बताओ कि इसका आंसर क्या होगा। क्वेश्चन दिया हुआ है 16, 20, 24, 16, 20 और 24 का बताइए कि क्या होगा, और आपको बताना है इसमें कि परफेक्ट स्क्वायर बनना चाहिए। परफेक्ट स्क्वायर ही पूछा है ना, हाँ परफेक्ट स्क्वायर पूछा है। एलसीएम निकालो क्या आ रहा है, पहले मुझे एलसीएम बताओगे क्या आएगा, कमेंट में एलसीएम बताओ पहले, फिर मैं बताऊंगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, फिर मैं बताऊंगा इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। परफेक्ट स्क्वायर का मतलब समझ रहे हो क्या होता है? जिन बच्चों को नहीं पता ना परफेक्ट स्क्वायर, मैं बता देता हूं। जैसे कि 16 है तो 16 4 का स्क्वायर है तो ये परफेक्ट स्क्वायर है। जैसे कि 25 5 का स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर है। जैसे कि 36 6 का स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर है। तो इसमें क्या होता है, जैसे कि हम 16 करते हैं तो 2 into two into two into two करते हैं तो ये दो दो के पेयर बन गए, यानी कि ये परफेक्ट स्क्वायर है अगर पेयर कंप्लीट है तो सारे नंबर्स के साथ में। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। आप बोल रहे हो सर जो ऑप्शन दिए है ना वो गलत है, हम लोग सॉल्व कर रहे हैं तो हमारा आंसर नहीं आ रहा है, ऐसा है क्या?
ऐसा है क्या? एलसीएम कर रहे हो तो इसमें से कोई सा आंसर नहीं आ रहा। बताता हूं क्यों नहीं आ रहा। परेशान हो जाते हो यार आप लोग, परेशान हो जाते हो। बताता हूं कि क्यों नहीं आ रहा है, बता रहा हूं मैं। क्या है आपका आंसर? चलिए देखते हैं, करिए आप भी सॉल्व। टू एट जा सिक्सटीन, टेन और ये होगा ट्वेल्व। फिर टू से करेंगे, टू फोर जा एट, टू फाइव जा टेन, ट्वेल्व होगा, सिक्स होगा ना, दिमाग काम करना बंद कर देता है। टू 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 जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, टू फाइव जा टेन। टू से करेंगे वन, फाइव और थ्री, फिर क्या होगा, फिर थ्री से करेंगे और फिर फाइव से करेंगे, यही आ रहा होगा। बिल्कुल सर आप सही बोल रहे हो, यही आ रहा है हमारा। तो क्या हम गलत कर रहे हैं क्या? नहीं बाबा, गलत नहीं कर रहे हो आप लोग, बिल्कुल सही कर रहे हो। मैं बता रहा हूँ कहाँ पे थोड़ी सी और चीज़ें इम्प्रोवाइज करनी है, उसको देखो ध्यान से। हमारे पास में टू के कितने पेयर हैं? चार पेयर हैं, one two three and four. अच्छा, थ्री के कितने हैं? थ्री का एक है। और फाइव के कितने हैं? फाइव का भी एक है। पेयर बनाओगे तो किस किस के पेयर कंप्लीट हो रहे हैं? टू का एक पेयर कंप्लीट हो रहा है। अच्छा, इसको मल्टीप्लाई करने पे आपका आंसर हो आ रहा होगा टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट, एट टू जा सिक्सटीन, और सिक्सटीन में फिफ्टीन का मल्टीप्लाई करोगे टू फोर्टी आ रहा होगा। अब देखो ये पेयर कंप्लीट हुआ आपका, ये दोनों पेयर कंप्लीट नहीं है ना। आपको परफेक्ट स्क्वायर आपसे पूछा गया है और परफेक्ट स्क्वायर में हमेशा पेयर कंप्लीट होना चाहिए। तो अगर मुझे थ्री का पेयर कंप्लीट करना है तो एक थ्री का मल्टीप्लिकेशन करूंगा तो ये थ्री का पेयर कंप्लीट हो जाएगा, और एक फाइव का भी मल्टीप्लिकेशन करूंगा तो ये फाइव का पेयर कंप्लीट होगा। यानी कि मेरे पास क्या हो गया, मेरे पास हो गया टू इंटू टू, यानी कि जो भी नंबर आया ये परफेक्ट पेयर बनेगा। यहाँ पे भी एक पेयर बन गया टू इंटू टू, फिर हो गया एक पेयर हमारा ये कंप्लीट हो गया थ्री का, और फिर हो गया ये फाइव का पेयर कंप्लीट हुआ। इनका करो मल्टीप्लिकेशन, इनका मल्टीप्लिकेशन आपको करना है, करो फाइव टू ज़ा टेन, फाइव टू ज़ा टेन, ट्वेंटी फाइव और ये फोर हंड्रेड हो गया, हंड्रेड और हंड्रेड और ये हो जाएगा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन हंड्रेड, थ्री टू ज़ा सिक्स, सिक्सटीन हंड्रेड, करेक्ट। तो इसका मल्टीप्लिकेशन कर देते, टू टू ज़ा फोर, टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट टू ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन थ्री सिक्सटीन में थ्री का मल्टीप्लिकेशन करोगे फोर्टी एट, फोर्टी एट में थ्री करोगे और ये ट्वेंटी फाइव करोगे, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा। और, अ, ट्वेंटी, अ, इसका आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड आना चाहिए, thirty six, thirty six, thirty six आ रहा है। टू टू के कितने पेयर बने हैं आपके? टू के दो, हाँ थर्टी सिक्स हंड्रेड आएगा मल्टीप्लाई करने पर, थर्टी सिक्स हंड्रेड आएगा। थ्री टू जा सिक्स, थ्री थ्री जा नाइन। देखो मल्टीप्लिकेशन में ना कभी भी आपको घबराना नहीं है। ये अपने पेयर बने, सिंपलेस्ट करने की कोशिश करो। फाइव में टू का मल्टीप्लिकेशन करोगे टेन, फाइव में टू का करोगे टेन, तो टेन इंटू टेन, ठीक है। थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, एटीन टू ज़ा thirty six, thirty six hundred is the correct answer, thirty six hundred is the correct answer. Multiplication करते टाइम पे ध्यान रखो कहां से फास्ट मल्टीप्लिकेशन हो सकता है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करो, ये फ्रैक्शन का क्वेश्चन है। फ्रैक्शन के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे? क्वेश्चन दिख तो रहा है ना आपको? आई होप दिख रहा होगा क्वेश्चन, कोई दिक्कत नहीं क्वेश्चन में तो। हाँ, क्वेश्चन दिख रहा है आपको? ये क्वेश्चन विजिबल है, करिए इस क्वेश्चन को सॉल्व। क्वेश्चन को सॉल्व करिए, फिर विजिबल है तो सॉल्व करिए। ये सारे के सारे क्वेश्चन मिक्स फ्रैक्शन में दिए हुए हैं, तो इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में चेंज करना होगा। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और वन को प्लस करोगे twenty six upon five, eight five ज़ा फोर्टी और four, forty four upon five divide five four ज़ा ट्वेंटी, ट्वेंटी में टू प्लस कर दोगे twenty two upon five. Solve करना स्टार्ट करिए, twenty six upon five, forty four upon five, multiply करोगे five upon twenty two, cancel out हो जाएगा फाइव से फाइव, ट्वेंटी टू से ये टू बार में कैंसिल आउट होगा। अब ये हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स में टू का मल्टीप्लिकेशन कर दो, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व और, uh, सिक्स टू ज़ा twelve, carry one, fifty two upon fifty, fifty two upon five, correct.
अब इसको डिवाइड कर दो, 52 को 5 से, 5 वन जा 5, 5 टेन जा 50, 2 आ गया, 10 5 upon 2, 10 5 upon 2, 10 2 upon 5, sorry 10 2 upon 5 यार, इसको पहले लिखते हैं ना, ऐसे आता है ये, ये नंबर ऐसे लिखते हैं डिवाइड करने के बाद में क्या होगा, 10 2 अपॉन 5, 10 5 जो 50 और ये 2, fifty two upon, fifty two upon two, fifty two upon five, sorry fifty five, fifty two upon five, fifty two upon five, option number B, option number B is the correct answer. I hope कि समझ पा रहे हो। चलिए एक और क्वेश्चन करिए, इसको करिए, बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, और इस टाइप के क्वेश्चन देखते ही बच्चे घबरा जाते हैं, यार मेरे से क्वेश्चन होगा नहीं होगा, मेरे से क्वेश्चन होगा नहीं होगा, बच्चे डरने लगते हैं। बेसिक से स्टार्ट करते हैं इस क्वेश्चन को सॉल्व करना। सबसे पहले आपको इतना पे फोकस करना है, उतने पे भी नहीं करना है। मैं तो कह रहा हूं पहले आप इस पे फोकस करो, इस वाले टर्म पे फोकस करो, इस वाले टर्म पे, बस। तो ये हो जाएगा 1 upon 2 plus 1 upon 3 plus 1 upon 4 और 1, 4 और 5 9, ये स्टेप खत्म हुई। अब हमारा फोकस जो होगा वो इस नंबर पे होगा। क्या हो जाएगा ये 1 upon 2 plus three one three nine three जो ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन और one twenty eight, twenty eight upon one upon twenty eight upon nine. ये 1 के अपॉन में है तो ये नंबर अपोजिट हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा 1 upon 2 plus 9 upon twenty eight, correct. 28 में 2 का मल्टीप्लीकेशन करके 9 को प्लस करना है, तो 28 में 2 का मल्टीप्लीकेशन करोगे तो कितना हो जाएगा, एट टू जा सिक्सटीन, फिफ्टी सिक्स होगा, और 56 में 9 को प्लस कर दोगे तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 65, 65 अपॉन 28, 65 अपॉन 28 हो जाएगा यहाँ पे। तो ये हो जाएगा 1 अपॉन 65 अपॉन 28, ये 1 के अपॉन में है, ये हो जाएगा 28 अपॉन 65, 28 अपॉन 65, 28 अपॉन 65, यानी कि ऑप्शन नंबर जो सी है वो करेक्ट आंसर है। एक स्टेप पे फोकस किया, फिर ये 1 के अपॉन में नंबर अपोजिट पलट जाते हैं, नंबर, नंबर को पलट दो, कोई इशू नहीं है। ये इस पे सॉल्व किया, इसको सॉल्व किया, 28 अपॉन 9 आया, यहाँ पे 9 अपॉन 28 कर दिया। इस पूरे को सॉल्व करने के बाद में आ रहा था हमारा 65 अपॉन 28, 1 के अपॉन में है तो ये 28 अपॉन 65 होगा।
ये बेसिक सा क्वेश्चन है, ये बताओ मुझे क्वेश्चन सॉल्व करके। The length of string, string का मतलब होता है धागा, एक डोरी, एक डोरी की जो लंबाई है पाँच मीटर है। यदि इतना काट दिया जाए पाँच मीटर में से तो कितनी लंबाई बचेगी? माइनस करना है इस क्वेश्चन में, यानी कि फाइव मीटर है टोटल, फाइव के नीचे कुछ भी नहीं है तो वन मान लो, minus four five upon eight, इसी को सॉल्व करना है। इस इक्वेशन को सॉल्व करिए, बताइए कि क्या होगा आंसर। फाइव अपॉन वन है साहब, माइनस एट फोर जा थर्टी टू, थर्टी टू में फाइव को प्लस कर दो थर्टी सेवन, एट। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लो, एलसीएम लोगे तो एट आएगा, फोर्टी माइनस थर्टी सेवन यानी कि three upon eight. Option number first is the correct answer. समझ पा रहे हो आप चीजों को? चीजों को क्या आप समझ पा रहे हैं? यदि हाँ तो अच्छी बात है। थ्री अपॉन एट। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन करो, सिंप्लीफाई करना है इसमें। बच्चों वाले क्वेश्चन दे रहा हूं मैं आपको, सिंप्लीफिकेशन के बच्चों वाले क्वेश्चन दे रहा हूं, करो आप इस क्वेश्चन को सॉल्व। इसको तो करना ही पड़ेगा यार, नहीं तो फिर क्या करूं, फिर किसी, किसी काम के नहीं हो फिर। इसका मतलब तो यही हुआ, जब इस क्वेश्चन को नहीं कर पा रहे हो इसका मतलब आप किसी काम के नहीं हो, जब आपसे एक सिंपल सा सिंप्लीफिकेशन नहीं बन रहा है तो। चलिए क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। बेसिक वाले मेथड से हम सॉल्व करेंगे, कोई इशू नहीं है उसमें। चलिए सेवन वन जा सेवन और फोर ट्वेंटी, सात, इलेवन अपॉन सेवन होगा, plus eight upon five plus three one जा थ्री और ये वन, फोर अपॉन थ्री। इन सब का हम एलसीएम लेंगे, वन जीरो फाइव आएगा। कितना आएगा? वन जीरो फाइव आएगा। इसका एलसीएम लेने पर कितना आ रहा है? वन जीरो फाइव आ रहा है। अब इसके आगे आप सॉल्व करो कि क्या होगा। एलसीएम निकाल के बताऊं मैं, कुछ नहीं करना, तीनों नंबर का मल्टीप्लिकेशन कर दो क्योंकि तीनों ही प्राइम नंबर है। और प्राइम नंबर का जब आप मल्टीप्लिकेशन करते हो सेवन फाइव और थ्री का तो वन जीरो फाइव ही आएगा, क्योंकि फाइव थ्री जाए फिफ्टीन, फिफ्टीन में सेवन का मल्टीप्लाई कर दोगे तो वन जीरो फाइव। अब ये जो वन जीरो फाइव है, वन जीरो फाइव को डिवाइड करो सबसे पहले सेवन से, फिफ्टीन आएगा, और फिफ्टीन में इलेवन का मल्टीप्लिकेशन करोगे वन सिक्सटी फाइव आ जाएगा यहाँ पे। इसी तरीके से, इसी तरीके से वन, ये क्या आ गया आपका वन सिक्सटी फाइव आ गया। इसी तरीके से वन जीरो फाइव को आप, वन जीरो फाइव को आप डिवाइड करोगे किससे, फाइव से डिवाइड करोगे ट्वेंटी वन आ गया, और ट्वेंटी वन में एट का मल्टीप्लिकेशन करोगे, ट्वेंटी वन में आपको मल्टीप्लाई करना है एट का, वन सिक्सटी एट। फिर one zero one zero five में आपको डिवाइड करना है किसका, थ्री का डिवाइड करना है, वन जीरो फाइव में आपको थ्री का डिवाइड करना है, थर्टी फाइव आएगा, और थर्टी फाइव में मल्टीप्लाई करना है फोर का, थर्टी फाइव में फोर का यानी कि वन फोर्टी। प्लस कर दो सबको, वन फोर्टी प्लस वन सिक्सटी एट और प्लस करेंगे वन सिक्सटी फाइव, तो हो जाएगा हमारा कुछ ज़्यादा ही बड़ा नंबर आ रहा है, four four seventy three upon one zero five, four seventy three upon one zero five. Divide करें क्या, डिवाइड करते हैं, डिवाइड करते हैं तो डिवाइड करने पे क्या आ रहा है, फोर सेवन थ्री आएगा, मिस्टेक तो नहीं हुई कुछ। डिवाइड करते हैं, चलिए डिवाइड करते हैं। फोर हंड्रेड सेवेंटी थ्री को वन जीरो फाइव से फोर बार में तो जाएगा ही जाएगा, चौके बीस माइनस कर दो three, four fifty three one upon five, four fifty three one upon sorry four fifty, four fifty, four fifty आप कह सकते हो कि four, four fifty three upon one zero five. So option number C जो है वो करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट ऑप्शन है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन बताइए। और पता है एक क्वेश्चन बता रहा हूं, ये, ये जो क्वेश्चन है ना, ये आपके 2024 का जो एग्जाम है उसमें आया था ये क्वेश्चन। तो आप मुझे बताओगे इसका आंसर क्या होगा? आंसर देख लिया ना आप लोगों ने, बहुत बढ़िया, टीपो बच्चों।
थ्री से डिविजिबिलिटी पूछा है, थ्री टू, क्या पूछा है? ग्रेटेस्ट वैल्यू पूछा है। कहता हूं क्वेश्चन ध्यान से पढ़ा करो, क्वेश्चन देख के ही सॉल्व करने मत लग जाना। और देखना इसमें मिस्टेक बच्चे कहाँ पे करके आए थे, मुझे याद है अच्छी तरीके से। अब देखो बच्चों ने क्या किया, बच्चों ने बोला सर थ्री और टू फाइव, फाइव और फाइव टेन, टेन और सिक्स सिक्सटीन। सर हमें यही तो देखना है, टू टू प्लस कर दिया हमने तो आ गया एटीन। सर थ्री से डिवाइड हो गया, पहला ऑप्शन सही है, गलत है गोचो। ग्रेटेस्ट वैल्यू पूछी है, इससे बड़ा भी तो नंबर हो सकता है। चलो क्या सिक्स प्लस करने पे हो रहा है क्या? सिक्स प्लस करने पे ट्वेंटी टू हो रहा है, ये तो होगा नहीं। एट प्लस करने पर थर्टी थ्री, हाँ एट प्लस करने पे ट्वेंटी थ्री हो रहा है, ये भी नहीं हो रहा। नाइन प्लस करने पर एट प्लस करने पे होगा, एट प्लस करने पर ही होगा। क्यों? देखो सिक्सटीन में जब आप एट प्लस करोगे, सिक्सटीन है ना, थ्री और टू फाइव, फाइव और फाइव टेन और ये सिक्सटीन, ठीक है। सिक्सटीन में जब आप एट प्लस करते हो तो ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री से डिवाइड है और यही बड़ा नंबर है, यही ग्रेटेस्ट वैल्यू है। स्मॉलेस्ट अगर पूछता तो टू सही होता, ग्रेटेस्ट पूछा है इसीलिए एट वाला सही होगा। यहां पे अगर हमसे स्मॉलेस्ट पूछता तो टू सही होता, ग्रेटेस्ट पूछा है इसीलिए एट आंसर होगा। और यही मिस्टेक करके बच्चे आए थे मेरे पास में। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। एक और क्वेश्चन दूं, ये भी पूछा था लास्ट टाइम एग्जाम में, कौन सी संख्या घटानी देनी चाहिए कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। Which smallest number should be subtracted from the 3142 to get a perfect square? कौन सा ऐसा नंबर है जो परफेक्ट स्क्वायर बना देगा इसमें, ये हमें देखना है। परफेक्ट स्क्वायर पता करना है ना। देखिए इसमें ट्रायल एंड एरर मेथड का हम यूज कर सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से। <clears throat> 3142 में से अगर मैं 5 को माइनस कर दूं, जो कि पहला वाला ऑप्शन है, three one two five, three one three one, इसमें लिखा हुआ है थ्री वन फोर टू, इसमें से फाइव माइनस करेंगे तो क्या हो जाएगा, three one three one, three one three seven होगा। चलिए अब इस फाइव की जगह पे हम माइनस करते हैं सिक्स, Three one three six, three one four two होगा। थ्री वन फोर टू में से सिक्स को माइनस कर देते हैं, three one three six, three one three six हो गया। सेवन माइनस कर देते हैं, थ्री वन थ्री फाइव होगा। थ्री वन फोर टू में से एट माइनस कर देते हैं, थ्री वन थ्री फोर होगा। कौन सा ऐसा नंबर है जो परफेक्ट स्क्वायर है? देखो सेवन वाला फाइव, ये फाइव वाला तो नंबर होगा नहीं, फाइव वाला नंबर तो आपका होगा नहीं, फाइव वाला नंबर तो होगा नहीं आपका, करेक्ट। फाइव वाला जो नंबर है वो तो होगा नहीं, फाइव वाला जो नंबर है किसी का फोन नहीं है, फाइव वाला जो नंबर है वो होगा नहीं। थ्री वन थ्री सेवन ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। जब आप इसका एलसीएम निकाल के देखोगे ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। थ्री वन थ्री सिक्स है। अच्छा, जब हम स्क्वायर रूट पढ़ेंगे तो एक डायरेक्ट मेथड वहां पे पढ़ते हैं, उसके थ्रू भी हम कर सकते हैं। जैसे ये किसका, ये किस नंबर का स्क्वायर है, थ्री वन थ्री सिक्स किसका स्क्वायर है, तो थ्री थ्री ज़ा नाइन, नाइन नाइन ज़ा एटीन, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, फाइव से करते हैं, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, माइनस कर लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा फाइव सेवन आ गया, यहाँ पे सेवन ही सिक्स, सिक्स आ गया, और ये थर्टी सिक्स एक बार में जाएगा, तो यहाँ पे सिक्स कर देंगे, फिफ्टी सिक्स का है ये, ये जो नंबर है वो फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर है, ये जो नंबर है फिफ्टी सिक्स का स्क्वायर है, बाकी ये नंबर किसी नंबर के स्क्वायर नहीं है। तो परफेक्ट स्क्वायर के लिए हमने क्या देखा कि सिक्स को जब हम माइनस कर रहे हैं तो वो परफेक्ट स्क्वायर बन जा रहा है। एक और क्वेश्चन है, इसको सॉल्व करिए, ये तो आपसे बनना चाहिए यार, फ्रैक्शन का क्वेश्चन है। Seven upon three plus seven upon three divided है तो ये हो जाएगा, चलो लिख लेता हूँ पहले, fourteen upon three minus one upon seven divide fourteen upon forty nine, fourteen upon forty nine minus लगा हुआ है, माइनस यहीं लगा हुआ है, बाकी कहीं नहीं लगा, और हाँ बस यहीं लगा हुआ है माइनस, बाकी कहीं नहीं लगा, ठीक है। सेवन से कैंसिल आउट कर लेते हैं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, चलिए अब ये मल्टीप्लिकेशन वाले नंबर्स को सॉल्व करते हैं। Seven upon three plus seven upon three, ये डिवाइड है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, थ्री अपॉन फोर्टीन होगा, minus one upon seven multiplied by seven upon two. Seven से सेवन कैंसिल आउट हो गया, थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो गया, सेवन टू ज़ा फोर्टीन हो गया, करेक्ट। तो सेवन अपॉन थ्री प्लस कुछ भी नहीं है, one upon two minus one upon two, ये कैंसिल आउट हो गया, सेवन अपॉन थ्री आंसर आ गया, सेवन अपॉन थ्री, यानी कि ऑप्शन नंबर जो फर्स्ट है वो करेक्ट ऑप्शन होगा। Ten upon three, ten upon three कैसे आ रहा है, सेवन अपॉन थ्री आना चाहिए प्लस। चलिए फिर से करके देख लेते हैं इस क्वेश्चन को, आप बताना, इस क्वेश्चन को फिर से करते हैं, इस क्वेश्चन को फिर से कर लेते हैं। डाउट है तो हो सकता है आंसर भी गलत हो सकता है, ऐसा थोड़ी है, हमें बस अपनी प्रोसेस पे ध्यान देना है। चलिए ये सेवन अपॉन थ्री है, ये भी सेवन अपॉन थ्री है, इसको भी हमें इसको कैंसिल आउट नहीं कर सकते, तो अपन ऐसा करते हैं seven upon three plus seven upon three, यहाँ पे डिवाइड है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, नंबर जो है थ्री अपॉन फोर्टीन हो जाएगा, माइनस वन अपॉन सेवन, और ये डिवाइड है तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, ये हो जाएगा forty nine upon fourteen minus का, करेक्ट। अब ध्यान से समझिए क्वेश्चन में कैसे हम कर रहे हैं। सबसे पहले हम मल्टीप्लिकेशन करते हैं नंबर्स का, क्या करते हैं मल्टीप्लिकेशन, तो ये दो कैंसिल आउट हो गया, और सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ऐसे ही सेवन से ये नंबर हमारा कैंसिल आउट हो जाएगा, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन टू जा फोर्टीन, करेक्ट। तो हो जाएगा seven upon three plus seven upon three plus यहाँ पे क्या बचा वन अपॉन टू, और ये जो माइनस है ना, माइनस और माइनस हो जाएगा प्लस, देख रहे हो छोटी सी मिस्टेक हुई थी, seven upon three, one upon two और वन अपॉन टू, ये हो जाएगा टू अपॉन टू, ठीक है, और इसको कैंसिल आउट करोगे तो वन हो जाएगा। इसका एलसीएम ले लेते हैं, एलसीएम लेने पे सिक्स आएगा, हो जाएगा 14 plus six, twenty upon six, cancel out करोगे ten upon three, option number third. ये जो माइनस है ना इसके साथ में, ये माइनस और ये माइनस प्लस होगा, कैंसिल आउट नहीं होंगे। और यही छोटी सी मिस्टेक से बच्चे सेवन अपॉन थ्री करके आ जाते हैं। I hope कि ये जो क्वेश्चन है जो हमने करे हैं आप सभी लोगों को बहुत अच्छी तरीके से समझ आए होंगे। ऐसे ही और क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए मैं आपको देने वाला हूं, ऐसे ही और क्वेश्चन मैं आपको प्रैक्टिस के लिए देने वाला हूं, और उसके लिए ये जो नंबर लिखा हुआ है ना, इस पे आपको कांटेक्ट करना होगा। किस पे? मैसेज करिए प्रैक्टिस के लिए। देखता हूं कितने बच्चे एक्टिव हैं। क्या करना है, सबसे पहले हाई का मैसेज करना है। अपना एक रजिस्ट्रेशन होगा, रजिस्ट्रेशन लिंक आएगी जो कि फ्री होगी, उस पर रजिस्ट्रेशन कर देना आप। हम आपको ऐड कर लेंगे ग्रुप में। ग्रुप में ऐड करने के बाद चैप्टर वाइज आपको क्वेश्चंस मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए। तो ये नंबर है, इस नंबर पे आप हमसे संपर्क कर सकते हो आप, eight double seven double zero double seven four three one. और जो बच्चे बिल्कुल हैंड होल्डिंग सपोर्ट चाहते हैं कि सर नहीं, हमें तो आपके साथ प्रिपरेशन करनी है, हमें तो आपके साथ आपकी गाइडेंस में प्रिपरेशन करनी है, उसके लिए हमारा होता है मेंटोरशिप प्रोग्राम। इसमें कोर्सेज के कोई चार्जेस नहीं लिए जाते, केवल मेंटोरशिप की एक नॉमिनल सी चार्ज होता है। उसमें हम क्या करते हैं, कोई भी बच्चा जुड़ सकता है इसमें, नवोदय वाला, Sainik School वाला, मिलिट्री स्कूल वाला, बोर्ड एग्जाम्स वाला। उसमें हम मेंटरिंग करते हैं, सिलेबस ट्रैकर देते हैं, सिलेबस को ट्रैक करवाते हैं, प्रैक्टिस करवाते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस के साथ में वीकली टेस्ट होता है, डाउट क्लियर करते हैं वन टू वन व्हाट्सएप के थ्रू, कॉल, जूम कॉल के थ्रू, गूगल मीट के थ्रू आपके डाउट्स क्लियर होंगे। वन टू वन आप मेरे से इंटरेक्शन करते हो। जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये वीडियो देखिए, आपको कोई डाउट है तो वहाँ पे डाउट क्लियर हो सकता है। बाकी ऐसा नहीं है, बहुत सारे लोग व्हाट्सएप पे क्वेश्चन भेजते हैं, मैं उनको डेफिनेटली अगर फ्री रहता हूँ तो जवाब जरूर देता हूँ। लेकिन जो बच्चे मेंटरशिप प्रोग्राम से जुड़ते हैं उनके लिए हम प्रायोरिटी थोड़ा देते हैं, और वीकली टास्क प्लान उसको दिया जाता है कि डेली आज का काम आपका ये आपको कंप्लीट करना है, उसको हम ट्रैक करते हैं। डेली वाइज ट्रैकिंग होती है कि आज आपने पूरे दिन में क्या किया। कोई पूछने वाला होना चाहिए ना। विराट कोहली कितना भी अच्छा प्लेयर क्यों ना हो, कोच की जरूरत तो उन्हें भी है। सेम वही है mentorship program, hand holding support provide करता है आपके लिए। वीकली टेस्ट रैंक जो होती है, आपको एक एटमॉस्फेयर दिया जाता है, उस ग्रुप में आप ऐड होते हो और वहां पे आप टेस्ट देते हो, आपको पता रहता है कौन सा बच्चा आगे चल रहा है, आप कहाँ पे हो। आपकी प्रिपरेशन में एक कंपटीशन रहता है तो आपको भी मजा आता है। तो आप जुड़ सकते हैं हमारे साथ में मेंटरशिप प्रोग्राम के लिए, और इसके लिए यहाँ पे कॉल करके आप डिटेल ले सकते हैं कि मेंटरशिप प्रोग्राम का कैसे क्या होने वाला है, उसके बारे में कंप्लीट जानकारी आप ले सकते हैं। So thank you so much.
Thanks for giving your precious time at the last. God bless you. Thank you so much. उम्मीद है कि आपको ये क्लास बहुत अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगले वीडियो लेक्चर्स में, उसमें हम पढ़ेंगे linear equation in one variable के कॉन्सेप्ट्स।